दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल में रेलवे सुरक्षा बल ने रेल टिकट दलालों के खिलाफ 22 और 23 नवंबर को अभियान चलाकर नौ दलालों को गिरफ्तार किया है।
एसईसीआर रेल विभाग द्वारा चलाए गए इस विशेष अभियान में आरपीएफ ने भंडारा में दो, गोंदिया में दो, डोंगरगढ़ में एक, रांजनगांव में एक, छिंदवाड़ा में एक और नैनीपुर में दो सहित कुल नौ मामले दर्ज किए। इनमें नौ लोगों पर रेल अधिनियम की धारा 143 के तहत मामला दर्ज कर कार्रवाई की गई। इस दौरान आगामी यात्रा टिकट सात, पुरानी यात्रा टिकट 103 सहित कुल एक लाख सैतालीस हजार नौ सौ सतहत्तर रुपए की टिकट जब्त की गई। साथ ही अवैध टिकट बनाने में इस्तेमाल होने वाले कंप्यूटर सिस्टम, लैपटॉप, मोबाइल भी जब्त किए गए। सभी नौ आरोपियों को रेलवे न्यायालय में पेश किया गया। कमांडेंट पंकज चुग ने यात्रियों से काउंटर या अधिकृत एजेंट से ही टिकट लेकर ट्रेन में यात्रा करने की अपील की है।